Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम आपको थ्री फोर ईयर बेबी के लिए बहुत ही प्यारी सी थ्री layer वाली फ़्रॉक बनाना सिखा रहे हैं, जिसमें हमने बो लगा दी है और डेढ़ मीटर कपड़ा वन पॉइंट फाइव मीटर क्लॉथ हमने इसमें लिया है। टू पीस यहाँ पर हमने योक के लिए ले लिए हैं, जिसकी लेंथ टेन इंच है और चौड़ाई फोर्टीन इंच है। अब हम इसको ऐसे करते हुए डबल कर लेते हैं। फोर layer यहाँ पर इसकी हो गई हैं। शोल्डर हमें इसका 4.5 इंच रखना है और आर्म होल 5.5 इंच रखना है। ऐसे करते हुए हम सीधा निशान लगा लेते हैं। नेक की चौड़ाई यहाँ पर हमें टू इंच रखनी है और लंबाई में इसको हमें थ्री इंच रखना है। अब यहाँ से आर्म होल पे से हमें इसको चकोर कर देना है। इसमें हमें गोलाई कर लेनी है। यहाँ से फिटिंग के लिए आधा इंच हम निशान लगा लेते हैं और इसको ऊपर तक मिला देते हैं। इससे बेबी के कमर से ये कम हो जाता है, जिससे इसकी फिटिंग अच्छी आती है। यहाँ से आधा इंच हम इसमें गोलाई का निशान लगा लेते हैं। इससे ये बेबी के साइड से लटकती नहीं है फ़्रॉक। आप किसी भी फ़्रॉक में यहाँ से ये गोलाई कर सकते हैं। अब हमें ऊपर से हल्का सा यहाँ से ढालदार कटिंग कर लेना है, क्योंकि शोल्डर हमारे ढालदार होते हैं। इससे इसके बेबी के फिटिंग बहुत ज़्यादा अच्छी आती है शोल्डर पर से। अब हम दोनों पीस अलग अलग कर लेते हैं और बैक नेक इसका टू इंच कट कर लेते हैं। ये हमने पट्टी ली है जिसकी चौड़ाई टू इंच है और लेंथ फोर इंच है। इसको हम बीच से कटिंग कर लेते हैं और यहाँ पर रख कर लगा देते हैं। टू पीस यहाँ पर फ्रेंड्स हमने ये अस्तर के लिए लिए हैं, जिस पर हम फ्रिल लगाएंगे। इसकी लेंथ टेन इंच है और चौड़ाई इसकी ट्वेंटी इंच है। इस फैब्रिक पर हमें फ्रिल लगानी है, तो इसको हम छोटा फैब्रिक लेना है। यहाँ पर हम योक के बराबर इसको निशान लगा लेते हैं और इस निशान को ऊपर तक मिला लेते हैं। यहाँ से वन इंच की हमें इसमें गोलाई कर देनी है, क्योंकि साइड में से हमारा रेब का हो गया है तो ये साइड से लटक जाती है, इसलिए हम इसकी नीचे की साइड से ये गोलाई कर देते हैं। अब फ्रेंड्स यहाँ से हम इसकी लेंथ माप लेते हैं। जितनी लेंथ यहाँ से होती है ये इतनी ही लेंथ हमें ऊपर की साइड से यहाँ से रखनी है, बीच सेंटर में से।
आधा इंच एक्स्ट्रा है ये हमारी, तो हम इसको ऐसे कट कर देते हैं। अब यहाँ पर हम फ्रिल के लिए इसमें निशान लगा लेते हैं। फाइव इंच पर हमें इसके निशान लगाना है। अब इन निशानों को ऐसे करते हुए हम मिला देते हैं। दूसरी साइड पर भी हमें सेम ऐसे ही निशान लगा देने हैं। फाइव इंच का लेंथ में हमें निशान लगाना है। सब जगह से ये बराबर हमें निशान लगाने हैं। इससे हमारी फ्रिल बिल्कुल बराबर आएगी, कहीं से भी कम या ज़्यादा नहीं होगी। ये देखिए हमारी फ्रिल का निशान लग गया है। ये हमने यहाँ पर सिक्स फ्रिल ली है। टू फ्रिल लेंथ में सिक्स इंच है और चौड़ाई में थर्टी इंच है। टू फ्रिल भी लेंथ में सिक्स इंच है और चौड़ाई में थर्टी इंच है। और जो सबसे नीचे की फ्रिल है वो हमने लेंथ में सिक्स इंच रखी है और चौड़ाई में फोर्टी इंच रखी है। इसको हमें एक साइड से फोल्ड करना है। ये यहाँ पर हमने टू पीस ले लिए हैं जिसकी लेंथ थ्री इंच है और चौड़ाई में ये ट्वेंटी इंच है। यहाँ पर बीच से हमें इसको आधा इंच छोड़ना है और ऐसे करते हुए दोनों साइड से निशान लगा लेना है। इसमें बीच से सिर्फ हमें इसको आधा इंच छोड़ना है ताकि ये हमारा फोल्ड हो सके। अब यहाँ पर हम इसके मार्क लगा लेते हैं। ये बैक नेक है, इस पट्टी को हमें सीधी साइड योक के रखना है और उल्टी साइड पर पलटना है। यहाँ पर बीच में हम इसके एक हल्का सा कट लगा लेते हैं और सभी कपड़ा इस फैब्रिक के नीचे कर लेते हैं, जिससे इस पट्टी की बहुत अच्छी शेप आती है। अंदर की साइड को मोड़ने में इसको परेशानी नहीं होती है। अब हमें इसको अंदर को फोल्ड कर लेना है और यहाँ से हमें इसको चकोर कर लेना है। दूसरी साइड पर भी हमें इसके ऐसे ही निशान लगा देना है। अब हम इसके शोल्डर पर सिलाई लगा लेते हैं। फ्रेंड्स, शोल्डर पर हमें हमेशा डबल सिलाई लगानी चाहिए, जिससे हम इसमें स्लीव्स वगैरह लगाते हैं तो परेशानी नहीं होती है। अब हम ये रेब की पट्टी लगा रहे हैं, ये हमें अंदर की साइड को फोल्ड करनी है, तो इसलिए हमें इसको ढीला ढीला छोड़ते हुए लगाना है और इसमें अंदर की साइड हमें हल्के हल्के से कट लगा लेने हैं। कट लगाते समय ध्यान रहे आपका सिलाई कटे नहीं। अब हमें इसको अंदर की साइड को फोल्ड कर लेना है पट्टी को और इसके किनारे पर सिलाई लगा देनी है। इस तरीके से अगर आप पट्टी लगाएंगी तो आपकी सिर्फ पट्टी ही अंदर की साइड को मुड़ेगी, योक का फैब्रिक अंदर की साइड को नहीं जाएगा। बहुत फिनिशिंग के साथ ये पट्टी तैयार होती है। अब हमें इसको फोल्ड करते हुए इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है।
इस तरीके से हमारी ये पट्टी बहुत प्यारी सी बनकर तैयार हो जाती है। फ्रेंड्स, इसके बारे में कुछ पूछना हो तो आप हमें कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। और हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ये देखिए हमारी कितनी अच्छी सी पट्टी लगकर तैयार हो गई है। अब ये हमारी स्लीव्स की फ्रिल है, इसको हमें एक साइड से बारीक सा फोल्ड कर लेना है। ऐसे ही हमें अपनी दूसरी स्लीव्स भी फोल्ड कर लेनी है। अब हम इसमें प्लेट्स डाल देते हैं। चुन्नटें आप इसमें किसी भी तरह की डाल सकती हैं। हम ऐसे करते हुए बारीक बारीक चुन्नटें इसमें डालकर पीस को छोटा कर लेते हैं। ये देखिए हमारी ये चुन्नटें डलकर तैयार हो गई हैं। अब हमें इसको डबल कर लेना है और बीच में इसके हल्का सा कट लगा लेना है ताकि हमें शोल्डर के ऊपर कहाँ से रखना है पता चल जाए। इस कट को हमें बिल्कुल शोल्डर की सिलाई पर रखना है। उसके बाद हमें जितनी भी हमारी फ्रिल आती है आधी एक साइड में कर देनी है, आधी दूसरी साइड में करते हुए सिलाई लगा देनी है। ये हमने सिलाई लगा दी है इस तरीके से करते हुए। अब हम शोल्डर पर पट्टी लगाएंगे अंदर की साइड से ताकि हमारे धागे ना निकले और इसमें फिनिशिंग भी बहुत ज़्यादा आ जाए। इस पट्टी को भी हमें ढीले ढीले छोड़ते हुए लगाना है, कहीं से भी खींचनी नहीं है, क्योंकि अंदर की साइड की पट्टी जब हम लगाते हैं तो उसको ढीला छोड़ते हुए लगाते हैं ताकि वो अंदर की साइड को अच्छी तरीके से फोल्ड हो सके। अब हमें इस पट्टी को भी अंदर की साइड करते हुए इसके किनारे पर एक सिलाई लगानी है। ये देखिए, अब यहाँ से हमें इसमें इसको अंदर को फोल्ड करते हुए एक लास्ट सिलाई लगाकर पाइपिंग को तैयार कर देना है पट्टी को अपनी। ये देख सकते हैं कितनी प्यारी सी हमारी ये स्लीव्स बन गई है। इस साइड की स्लीव्स भी हम ऐसे ही तैयार कर लेते हैं। ये हमारे फ्रिल हैं, फ्रिल को हमें साइड में से सिलाई लगाकर दोनों फ्रिल को एक साथ जोड़ना है। दो फ्रिल हमें अलग जोड़ने हैं, दो फ्रिल अलग जोड़ने हैं और दो फ्रिल अलग जोड़ने हैं। अब हमें सभी फ्रिल को अपने बारीक सा एक साइड से फोल्ड कर देना है।
आप चाहे तो इस पर पीकू भी करा सकती हैं, अगर आपके पास पीकू की मशीन है तो पीकू भी कर सकती हैं और बारीक सी फोल्ड कर भी कर सकती हैं अंदर की साइड को। ये देखिए, हमने ऐसे ही पूरे घेरे पर अपने सिलाई लगाकर तैयार करना है। यहाँ से साइड की सिलाई लगाने के बाद हमने इसको चारों तरफ से फोल्ड कर दिया है। ये देखिए, हमारा फ्रिल सब जगह से फोल्ड हो गया है। अब जिस जगह से हमारी सिलाई का जोड़ आया हुआ है, दोनों फ्रिल जोड़ी हैं, उस जगह से हमें इसमें चुन्नटें डालनी है। चुन्नटें इसकी ज़्यादा पास पास नहीं डालनी है और ज़्यादा दूरी पर भी नहीं डालनी है। इसी तरीके से हमें अपने पूरे घेरे में बारीक बारीक सी चुन्नटें डालकर इसको तैयार कर लेना है। तीनों फ्रिल हमें अपनी इसी तरीके से एक साइड से फोल्ड करने हैं और एक साइड से चुन्नटें डालनी है। ये देखिए, ये हमने सबसे नीचे का फ्रिल तैयार किया है। अब हम यहाँ पर जिस पर हम अस्तर लगाते हैं उस पीस को ले लेना है और उस पर साइडों में सिलाई लगा लेनी है। हम ये फ्रिल इस पीस पर गोल करते हुए लगाएंगे ताकि हमारी साइड में से फ्रॉक की शेप बहुत ज़्यादा अच्छी आए, फ्रिल की शेप अच्छी आए। अब ये हमने सबसे नीचे का फ्रिल तैयार किया है। इसको हम इस फैब्रिक पर इस तरीके से करते हैं, जोड़ से जोड़ मिला लेते हैं और चुन्नटों को सेट करते हुए हमें इस पर सिलाई लगा लेनी है। पहले हमें फ्रिल को माप कर देख लेना है कि हमारा फ्रिल कम या ज़्यादा तो नहीं है। अगर आपकी चुन्नटें ज़्यादा हैं तो आप उसको कम कर सकती हैं और अगर कम है तो थोड़ी सी खोलकर इस पीस के बराबर कर सकती हैं। ऐसे करते हुए हमें इसके चारों तरफ फ्रिल को लगा देना है। ये देखिए फ्रेंड्स, इस साइड से हमने इसको गोल किया हुआ है और ये नीचे की साइड हमने फ्रिल लगा दी है। सेकंड फ्रिल हमने जो निशान लगाया हुआ है उस पर इस तरीके से रखनी है और इसको ऐसे करते हुए दोनों साइड पर लगा देनी है और ऐसे हमें इसको पलटना है। फ्रेंड्स, फ्रिल को हमने इसमें नीचे के फैब्रिक में साइड से नहीं दाबा है, इससे इसकी फिटिंग बहुत ज़्यादा अच्छी आती है। फ्रिल इसके बहुत अच्छी तरीके से आते हैं अगर आप इस तरीके से फ्रॉक बनाती हैं। थर्ड layer भी हमें ऐसे करते हुए इस पर लगा देनी है।
ये हमारे बेल्ट के पीस हैं। इसकी लेंथ टू पीस यहाँ पर हमने ले लिए हैं। लेंथ इसकी सिक्स इंच है और चौड़ाई में ट्वेंटी टू इंच है। हम इसको डबल कर लेते हैं और वी शेप कटिंग कर देते हैं एक साइड से। अब इस साइड से वन पॉइंट फाइव इंच का हमें निशान लगा लेना है और इसको ऊपर की साइड से ऐसे करते हुए मिला देना है। फ्रेंड्स, ये बेल्ट हम आगे की साइड से थोड़ी सी चौड़ी बना रहे हैं। इससे इसकी डिज़ाइनिंग बहुत ज़्यादा प्यारी लगती है। थोड़ी चौड़ी और कम बेल्ट, ये देख सकते हैं। अब हमें इसको डबल कर लेना है और इसके साइड में सिलाई लगा देनी है। अगर हम सीधी बेल्ट बनाते हैं तो उससे ज़्यादा हमारी ये चौड़ी वाली बेल्ट अच्छी लगती है। तो हम इसमें आपको चौड़ी बेल्ट बनाकर दिखा रहे हैं। अब हम इसको किसी भी चीज़ की मदद से पलट लेते हैं दोनों बेल्ट को। ये देखिए, हमने दोनों बेल्ट को पलट लिया है। अब हमें इसको योक के साइड में बीच में रख देना है फिटिंग की जगह। नीचे से आधा इंच हमें इसको छोड़ देना है घेरा जोड़ने के लिए। यहाँ पर रखते हुए हम इस पर डबल सिलाई लगा देते हैं, जिससे हमारी बेल्ट भी अच्छी तरीके से सेट हो जाए और मज़बूत हो जाए। दूसरी साइड में भी हमें अपनी सिलाई ऐसे ही लगानी है। ये देख सकते हैं, ये घेरा हमारा फ्रिल लगकर तैयार हो गया है। अब हमें योक को ऐसे करते हुए इसके चारों तरफ रखकर सिलाई लगा लेनी है। घेरा और योक हम एक साथ जोड़कर तैयार कर लेते हैं। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, Frock हमारी कितनी प्यारी सी बनकर तैयार हो गई है। स्लीव्स का डिज़ाइन भी इसका काफ़ी प्यारा लग रहा है। बीच में हमने एक बॉल बनाकर लगा दी है और बेल्ट की डिज़ाइनिंग आप देख सकते हैं, चौड़ी और कम बनकर कितनी प्यारी लग रही है। और साइड से आप इसकी फिटिंग देख सकते हैं, फ्रिल की कितनी प्यारी सी आई है। फ्रेंड्स, हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।